हेलो प्रेंटोस वो सेखेंड विल्कब में किनमा इंट्यूब चलांग दोस्तों मैं हूँ आका इसपांड़ और आप देख रहे हैं यह निश्च मिलेने में एक क्योड सेल्पी और दोस्तों कैसे हो आप लोग खोब अच्छा होगे और अच्छे से कर रहे होगे अपने घर म पर जाके समझना चाहिए और फूरा नहीं है एक कट है उसका जो भी हमारे पास था उसके रिकॉर्डिंग थी तो मैंने सुछ आपके साथ सेयर कर देता हूँ उसके साथ ही साथ आपको एक शियो बताना चाहता हूँ कि हमारी इस अपकमिंग संडेंडे से न्यू बैच स्ट आप एडिविशन लेके आगे बढ़ सकें पहले इस वीडियो को देखिए और समझे कि मेरी टीचिंग स्टाइल क्या वैसे तो आपको सब को पता है पर फिर भी आप इस वीडियो को देखिए और देखिए किस तरीके से लाइफ क्लास में हम लोग जाते हैं और क्या-क्या क्या-क्या ची जाती है सारा कुछ देखिए और कमेंट करके जुरू बताईए और जो भी लोग इंटर्शेट है फटा-फट नीचे कमेंट करेगा और मेरे वार्टस पे मुझे डारेट क्वाटेट करिए मैं आपको वार्टस पे आपको स्लेवस देता हूं स्लेवस के साथ जो भी डाउट सेएंगे आपको मैं डायक्त कोल कर दूगा देखि लीडियो और इसके बात हम मिलते हैं आपसे बीडियो के बाद यहां पर यहां पर यहां पर जिस्क्लिक करके next करेंगे और next करके हम करेंगे यहां पर आपनी next drive खुल किया जाएगी next time में आपके पास कुछ options रहेंगे जैसे कि पहला है add beam add beam मतलब अगर आप कोई frame structure बना रहे हो if you are going to make any frame structure frame industries अभी आज को देख रहे हैं आज की time में सारा कुछ क्या हो रहा है frame structure ही तैयार हो रहा है अगर आप कोई frame structure द्यार कर रहे हो तो उसके लिए हम लोग add beam पे करेंगे इति को structure दो type को होते हैं एक होता है load bearing structure और एक होता है frame structure maybe अगर आपके कोई घर पुराने घर में बने होंगे तो frame structure पे नहीं बने होंगे वो बने होंगे load bearing structure जैसे कि मेरा खुद का घर जहां पे मैं हूँ यह load bearing structure मलब मोटी मोटी wall है उसे के उपर slab लगा दिया गया है वो बनाया जाता है बट अगर कोई beams और column से बनी हुई wall है पूरी की पूरी building beam और column पे टिकी हुई है तो उसको बोलते है frame structure उसके लिए क्लिक करेंगे add beam पे next option है यहाँ पे add plate add plate in the sense कि अगर आपके पास कोई plate है slab की plate है water tank की plate है उसके लिए हम लोग यहाँ पे क्लिक करते है add plate इसके बाद होता है add solid मनलब कोई solid box है कोई solid rod है ऐसा कुछ है तो आपको यहाँ पे add solid पे क्लिक करके उसको analyze कर सकते हैं उसको design कर सकते है next is open structure wizard open structure wizard means यह एक तरीके की library है जिस library के अंदर बहुत नहीं सारे tools है उन tools को use करके आप direct कोई buildings त्यार कर सकते हैं और उनको edit कर सकते हैं अपनी use key quality इसके बाद option आता है open stat editor open stat editor in the sense आगर आपको कोई editing करनी है अपने structure में तो आपको open stat editor पे click करना है और जैसे click करेंगे तुर उस लोड में कोई modification चाहिए तो आपको click करना चाहिए open stat editor टे और इसके बाद last option होता है edit job information मतलब आपके job का कोई भी info किसी को देना है मतलब कि वो कितने उसमें भीम से कितने उसमें column से ऐसा कुछ भी करना है तो आप उस पे click करिए और click करने के बाद यहां से उसकी information ले सकत है उसकर गया नहीं यहार अभी तक उसकर आप एक बार जाके फिर से आ जाईए तो आपके लिए विटर रहे गाए थी आप इसके बाद हम लोग यहां पे click करेंगे add beam और add beam पे click करके just finish पे click करना है आपको जैसे फिनिस पे click करेंगे यहां पर आपके सामने एक grid खुल किया जाएगी और grid पे जैसे ही देखेंगे आप पास अजी बोलो प्रदीप प्रदीप अगरा क्यों नहीं select करते हैं तो आगे हम लोग जब कोई solid box बनाएंगे solid rod बनाएंगे तो उसके उपर भी click करेंगे तो यह depend करता आप बनाएंगे तो सारा select कर सकते हैं नहीं सारा नहीं select कर सकते हैं एक time पर आपको select करना पड़ेगा हां ठीक है एक time पर क्यों select कर सकते हैं अब इसके बाद कर देगा बाकि लाश्ट में आपको 10 मिनट दूंगा सिर्क कुछिन कुछने के लिए कौन सार पूछू चाहें जो ओके तो यहां पर जब आप grid देख रहे हैं इस grid में देखिए इनके बीच की जो spacing से वह one one meter की है इनके बीच की spacing वह one one meter की है अगर आपको spacing में कोई editing करनी है तो editing करने के लिए आपको यहां पर देखेंगे तो corner में snap node नाम का box खुलके आ जाएगा यह box का control कहां पर होता है इस box का control होता है यहां पर corner में fifth number पर टूल है जिसका नाम is snap node beam अगर इस वह click किया तो guide हो गया इस पर click किया तो यह आ गया यहां पर देखेंगे तो यह जो box है इस box में कई तरीके के editing है और यह समझना बहुत ज़रूरी है क्यों क्योंकि आपको अगर कोई complicated building दिया गया तो उसका सारा काम यहीं से होने वाला है यहां पर edit पर click करेंगे तो आपके पास एक box खुल किया जाएगा जिस box में आप देखेंगे तो यहां पर लिखा रहेगा xy coordinate मतलब अभी आप जिस coordinate में है उसका नाम है xy देखेंगे यहां पर xy कैसे हमने बोला क्योंकि इधर से भी जा रहे है और इधर से भी जा रहे है तो इसको बोलते है x और इसको बोलते है y coordinate अगर आपने xy के जिकर पर xz कर दिया तो देखो आपका coordinate इस तरीके से हो जाएगा यह slab और एक लिए उस करेंगे अगर आपका coordinate yz कर दिया तो yz करेंगे तो आपका coordinate इस तरीके से हो जाएगा अब यहां पर देखेंगे plane angle plane angle में अगर हम click करेंगे तो अभी हमारे पास yy angle है अगर हम लोग xx करेंगे तो अभी इसको कोई चीज़ नहीं मिलेगा लेकिन अगर x के coordinate में हमको कोई angle डालेंगे तो उस angle प करेंगे तो उपर के direction में चली जाएगी और यहां पर अगर grid origin किये रहेंगे तो जिसके respect में किये रहेंगे grid origin वहां पर हो जाएगा मतलब मतलब कि अभी देखेंगे यह 0,0,0 पे है अगर हम लोग इसको xy plane लेंगे तो देखको अभी यहां पर है हम लोग अगर इसमें इसके बाद सबसे ज्यादा जो important जिसका बार-बार use में आने वाले है आपको वह है spacing कल भी मैंने बताया था spacing अगर हम 0.5 कर देंगे तो सारे grid की जो spacing से यह 0.5 0.5 0.5 हो जाएगा और इसको अगर आप बढ़ाना चाहते हैं तो यहां पजाएगे जैसे इसे बढ़ाते अब आप अपने use के according x में भी और y में भी edit कर लिजे और करके ok कर लिजे तो यह था कल का थोड़ा सा introduction person hope आपको clear हो गया होगा तो थोड़ी से मस्या है ति इसलिए मैंने repeat किया अब हमें अकर मान लेजे हमारे पास कोई भी आप 3 मीटर कर लेजिए और इसको हम क्या कर देंगे off कर देंगे अब देखिए आपके सामने एक बिल्डिंग का एक corner आ गया मलब आगर आप जिस रूम में बैटे हैं उस रूम में अगर देखिए तो इस तरीके से यह corner आ जाएगा proper इसमें column भी है और beam भी है अब step number one जितने भी लोग नए है या जितने लोगों को कल नहीं सवज्ञाए था फटा फट अपना notebook open करिए और notebook में लिखिए step number one क्या लिखना है उसमें उसमें आपको यहां पर journal पर जाना है और journal पर जाने की बात define करना है अप आप कितने का beam लगाना चाहते हैं और कितने का column उसके लिए आपको define पर क्लिक करना है तो लिखिए आप journal property define जैसे define पर क्लिक करेंगे यहां पर आपके सामने कई ठेर सारे type के shape मिलेंगे मलग जैसे की circle भी है rectangle भी है टी टाइप है ट्रेपोजाइडल है जनल है ट्रेपार है अब RCC में maximum आपको मिलेगा तो circular मिलेगा या तो rectangular मिलेगा जैसा कि मैंने अभी rectangular resume कर रहा हूं तो हम beam का size दे देते हैं सबसे पले तो beam के लिए हमने माना यहां पर yd yd मतलब आपका depth beam का depth ले लिया 300 mm और इसका width लिया 230 mm मतलब 0.23 meter और इसको कर दिया add ऐसा नहीं है कि क्यों एक ही section होगा different section हो सकते हैं जैसा कि हमारे सामने एक challenge है भी लेखे कि column के साथ यहां पर column भी है और beam भी है तो beam के लिए तो लगा दिया अब column हमको देना है तो suppose हमने column लिया .30 into .30 300 by 300 का हमने column लिया और column लेके हमने इस पर कर दिया add और फिर कर दिया close अब देखिए आपके सामने column भी आ चुका है और beam भी आ चुका है अब यहां पर तो column की ओल दो है तो आप इसली control प्रेस करके दोनों को select कर लो बट सोचो 10 कॉलम है 15 कॉलम है उसके लिए आपको यहां पर होता है front view यलो पर देखिए यलो वानी जो लाए boxes है उसमें सबसे पहला वाला है view from positive jet मतलब यहां पर खड़े होके देखोगे jet पर खड़े होके देखोगे तो इसा दिखेगा front दिखेगा तो front देखने के लिए आपको यहां पर front view पर कर देना है और जिससे front view पर करेंगे आप वो बोलेगा select कर लो जितना select करना है मैंने दोनों कॉलम को select कर लिया और select करने के बाद देखो यहां भलिखा हुआ है assign to selected beams एक interview पूछा गया था कितने types से हम assign कर सकते हैं structure को तो आपको बताना है हम 4 types से assign कर स गया तो step number one का हदा काम हो चुका है इसके बाद आता है आपका beam beam तो बहुत हीजी है क्योंकि एक ही beam है तो हमने beam select कर लिया और select करने के बाद देखो यहां पर आ गया assign to selected beams और हमने किया assign और उसके बाद किया as और यह assign हो चुका है आप बोलोगे sir कैसे पता कि यह लगा हुआ है या नहीं लगा हुआ हाँ यह question है अच्छा question है तो इसके लिए आपको answer आपको हम पता पर अच्छी है यह आप होता है 3D render देखो इस पे जैसे क्लिक करेंगे आपको तुरंट एक box मिलेगा जिस box में आपको 3D render किया हुआ मिर देता हुआ आपके दिवाद में question आ रहा होगा कि sir यहाँ पर यह क्यों हाफ क्यों लिया हाफ छोड़ क्यों दिया मलब क्या बीम ऐसे लगता है नहीं स्टेट को कैसे अहि को लेता है अभी साथ पुस्कार प्रॉलम सॉल नहीं हुए पुसकर आपका problem sol हुआ अट साथ पुसकर पुस्कर की problem sol ने बाखी सब कतर हो गया में हो गया है यहाँ देखो यहाँ पर आपको मिलेगा येस सर इस जॉइंट के बारे में पॉलिए प्लीज बोलिए आपने कुछ कुछ वाली प्रॉलम मेरे को भी थीगी पता निक क्यों नहीं होता है आपके दिमागे किदर ही कुछिन आएंगे मैं उसका एंसर पहले ही देंगा ठीक है कोई बार ने यहां पर मैं आपको म्यूट क कोषिए पूचना रहा तो पूच लेज़े आप देखिए यह आफ क्यों आता है कि आप काम करें स्टैट्प्रों में स्टैट्प्रों एक शॉफ्ट्वेर है कलको अगर तुमको यहां से फिरसे एक बीम एडिट करनी हुई यहां से एडड करना हुआ तो कैसे एडिट चलता है जिससे कि in future आपको यहां पर एक beam और अटकनी हुई यहां से चला लो एक beam और वो beam भी add हो जाएगी तो यह interview के question है आप इसको याद रखिएगा space में दूसरा frame भी हम बना सकते है in future तो उसके लिए वो space छोड़के चलता और center to center चलता है चलिए step number two आपको जाना है support पे यहां पर होता है support और support में देखेंगे तो आपको different types के support मिलेंगे लेकिन अब इसको मैंने मान लिया कि एक building का support है यह तो building का support है कल था के और beam का support तो हमने एक तरफ fix रखा था एक तरफ भी नखा था बड़ building में केवलो केवल आपको fix support लगाने की जुरूद परती है तो यहां पर create का option होता है और create के option पे ऐसे click करेंगे तो आपके सामने देखो यहां पर fix आएगा, fix pin आएगा, fix but आएगा पर सब को discuss करने वाला हो आगे अभी हमने इसको केवलो केवल fix लिया जिससे हमें step flood जाए, fix add अब यह support आ चुका है अभी support को हमको लगाना है यहां और यहां तो मैं तो ऐसे करके लगातूँगा क्योंकि यहां पर यह छोटा सा यह लिया और यह बट सूचों यह बहुत डेर सारे होते तो तो उस case में आपको इसके front view में जाना चाहिए, इसके front view में जाना चाहिए, और front view में जाने के बाद सारे notes को भुलग जिमिशे कि जितने notes है ऐसे select करो, यह दर उदमन्द करो, ऐसे proper ऐसे करो select करो, सारे notes आपके select हो जाएंगे और यहां पर लिखा रहेगा assign to selected notes, आपको assign प 3D render view में करना चाहिए, आइसometric में करना चाहिए, तो देखिए, लास्ट वाला box चोई, यह isometric है, इस पर जैसे ही click करेंगे, तुरण यह isometric shape में आ जाएगा, चलिए, next step है आपका load and definition, load and definition, इस पर click किया मैंने, और click करने के बाद, आपको click करना है, load case detail पर, आपको देखिए load case details पर, और यहाँ पर click करके आपको करना है, add, और जैसे यहाँ पर click करके add करेंगे, यहाँ पर आपको मिलेंगे कुछ loading types, loading types in the sense, कितने types के load आपको लगाना पड़ सकता है in future, इस से ज़्यादा load के types नहीं होंगे, आपके सामने तो table आ रही है, इस table को देख रहे होंगे, dead, light, roof load, wind load, seismic load, snow load, floor load, मनलब maximum load के types यहाँ पर cover हो चुके है, अभी के लिए मैंने सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर dead load लूँगा, क्यों क्योंकि dead load से जादा अभी यहाँ पर लगने वाला नहीं है, तो dead load लिए यहाँ, और dead load लेने के बाद यहाँ उसके title का नाम लेख दीज अब इस dead load पर क्लिक करिए, और dead load पर क्लिक करने के बाद आपको add फिर से क्लिक करना है, और यहाँ पर आपको लिखना है self weight, और self weight पर आपको डालना है self weight, अब याद रखेगा, self weight जो डालते हैं, वो RCC के लिए डालते हैं 1.5 और still के लिए डालते हैं 1.15 यह उपर से आता है मलब यहां पर डारेक्शन देखो तो वह आई है मलब उपर से आ रहा है मतलब मतलब कि यह निएटिव में यहां पर डाला जाएगा इसलिए यहां लोग डालते हैं माइनस 1.5 फिर यहां पर प्लीक करना है आपको तैसे एट करेंगे देख तुरंत यहां पर लग चुका है और इसके बाद को कर देना यहां रोरी हो िब लेना है इस शाध गठ लीना है अब इस सेलिट को पूरे स्ट्रक्चर का होगा मतलब यहां पर लग चुका है और इसके बाद ने सिस्टे पर आपका इनाल्सिस एंड प्रिंट लाफ श्टे पर तरीके से और यहां पर आप आल करना है और क्यों करना है क्योंकि लोड डाटा, स्टैटिक चेक, स्टैटिक लोड, मोर्ड सेफ में जो सब का रिजल्ट जानना है यहाँ कर दो all और all करने के बार यहाँ पर आपको क्लिक कर देना add और बिल करने के बाद जैसे add करेंगे तुरांत इसको close कर देना है और यहाँ पर लिख्या जाएगा perform analysis field all मलब analysis हो चुकी है यहाँ लिखा हुआ है finish मलब done next and पूरी तरीके से last work है analyze उपर देखिए सब से उपर वाले रो में analyze लिखा हुआ है यहाँ लिख्या हो run analysis और इसकी shortcut की है control F5 उसको भी फ्रेस कर देंगे तुरां इना असिस हो जाएगा फिर पूछता है कि file को save करना है menu layers file को save करना है और जैसे save करेंगे तुरांत इसकी report त्यार होने लगेगी यह देखिए अब देखिए यहाँ पर लिख्या हुआ है zero error, zero warnings, zero note मतलब आपका जो structure है पूरी तरीके से perfect है zero error है इसमें zero warnings है इसमें zero note है मतलब आपका एक structure पूरी तरीके से बनाया जा सकता है कोई भी problem नहीं है अब इसके मुझे result देखने है तो result देखने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है view output file पर क्लिक करके आप देख सकते हैं कि इसका क्या weight आएगा और यह structure का पनाया गया क्या बनाया पूरी history आ जाएगी देखिए यहां पर आपके सामने stat pro का detail खुल रहे है मलब result खुल चुगा है इस result में देखिए यहां पर लिखा हूँ है stat pro v8i series 5 जो लोग यूज़ कर रहे हैं इसका version जो रहेगा version आ जाएगा उसके बाद यह कब बनाया गया मलब sorry कब इस project को बनाया गया तो यह लिखा र टोटल कितने members हैं तो इसमें total three members हैं कितने supports हैं इसमें total two supports हैं तो यह सारी यहां पर मिल जाएगी है इसके बाद यहां पर देखेंगे नीचे तो आपको लिखा रहेगा आपने जो भी load लगाए रहेंगे वो self weight यहां पर मिल जाएगा और self weight के साथ साथ आपको यहां पर लिख्या जाएगा actual weight of the structure मलब रियल में structure का क्या weight है और फिर इसको हम कर देंगे आज से टोस अब मुझे देखना है इस पे deflection कितना आ रहा है तो deflection देखने के लिए आपको यहां पर post processing पर क्लिक करना है जैसे post processing पर क्लिक करेंगे यह ब और फूर इस करने की बार इसको ऐसे scroll करेंगे control प्रेस किये रहेंगे keyboard में लिख लीजेगा keyboard पे control प्रेस करना है और mouse को ऐसे scroll करना है जैसे scroll करेंगे यह देखिए आपको यहां डिफ्लेक्शन का graph खुल जाएगा खुल आपको खुल वीडियो अच्छी लगे होगी प्लीज अगर अच्छी लगे खुल तो दोस्तों सेयर करना साथ यसाथ सबको बता देना कि रीप लेख साथ कर रहा हूं प्लस पोड़ टैप के बिल्दिंग्स आपके साथ सैर कर रहा हूं मिन्स यह पोडर में ब्रोजक दे रहा हूं lectures का कि आप कभी भी lifetime में उसको इक बारी चला लो और revise कर लो कि सारा का सारा content इससे कुछ नहीं हो सकता साथ ही साथ इनके सब के साथ जो आपको question answer आप करने वही मैं बता रहा हूं और structure के concept भी आपको उसमें मैं पढ़ा रहा हूं कि जो structure में important concept है जो इस्टाइट के साथ और साथ अगर अभी तक आपने इस्टाइट पूर नहीं सीख और आपको advanced level पर सीखना है या आपने सीख्या है आपको advanced level पर नहीं आता इंटर्वी में में मेरे स्टाइट पूर इस लेवल से बाहर से कुछ भी नहीं पुछा जाया गया इसकी मैं guarantee ले सकता हूं क्य किया आप